हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ Ciel skin brightening day cream के बारे में। तो चलिए फ्रेंड जान लेंगे इसके बारे में। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे इसकी मार्केटिंग प्राइस कि आपको मार्केट में कितने प्राइस में मिल जाएगा और आप मार्केट में कहाँ कहाँ से ख़रीद सकते हैं, और ये भी जानेंगे कि ऑनलाइन कहाँ कहाँ मिल रहा है और कितने प्राइस पे मिल जा रहा है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर दोस्तों आप इसको मार्केट में कोई भी कॉस्मेटिक स्टोर से ख़रीदने जाएंगे तो आपको ये fifteen hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। इतने प्राइस में आप मार्केट में कोई भी कॉस्मेटिक स्टोर से इसको ख़रीद सकते हैं। दोस्तों, इसके जो प्राइस है बहुत ही कॉस्टली पड़ जा रहे हैं, बहुत ही महंगे पड़ जा रहे हैं। बहुत लोग इसको अफोर्ड नहीं कर सकते और मैंने भी इस प्रोडक्ट को यूज़ नहीं किया और ना ही कभी ख़रीदा है। लेकिन किन्होंने किसी ने कमेंट करके बोला था कि इसमें मैं वीडियो बनाऊं, इसलिए मैं कुछ इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करके, इन्फॉर्मेशन पता करके इस पे वीडियो बना रही हूँ ताकि आपको समझ में आए और वीडियो आपको पसंद आए। तो मैंने भी इन्फॉर्मेशन पता करके ही आपको बता रखा है। और दोस्तों, बात करें ऑनलाइन वेबसाइट की तो एक सप्लीमेंट लाइफ ऑनलाइन वेबसाइट है, वहाँ पे भी आपको fifteen hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। जब आप दोस्तों मार्केट में ख़रीदने जाएंगे, अगर आपको मार्केट में ये नहीं मिलेगा तो ये ऑनलाइन सप्लीमेंट लाइफ वेबसाइट पे जाके आप इसको ख़रीद सकते हैं। और ये गाइस स्नैपडील पे भी अवेलेबल है, स्नैपडील पे भी आप इसको ख़रीद सकते हैं, वहाँ पे भी आपको कुछ डिस्काउंट करके ये मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप चाहें तो मार्केट से भी इसको ख़रीद सकते हैं। आप दोस्तों जान लेते हैं कि इस क्रीम को यूज़ करने से क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको क्या-क्या फ़ायदा होगा। Guys, Ciel skin brightening day cream एक day cream है, आप इसको दिन में लगाएंगे। यह एक मल्टीटास्किंग डेली मॉइस्चराइज़र है जो त्वचा को रोशन, साफ और फर्म करता है। यह स्किन में लाइटनिंग लाने में काफ़ी हेल्प करता है, स्किन को brightening लाने में बहुत ही हेल्प करता है। ये चेहरे को रोशनदार और साफ दिखाने में काफ़ी हेल्प करता है, मतलब ये रोशन, साफ और फर्म करता है। यह एक शक्तिशाली सक्रिय पदार्थों और पौधों के अर्क के मिश्रण से प्रभावित है। यह पूरे दिन हाइड्रेशन प्रदान करता है हमारे त्वचा में और रंग की खामियों को कम करता है। ये श्रिवल्स गार्डन क्रेस स्प्राउट और अर्बुटिन जैसी सामग्री प्रभावी रूप से रंजकता को रोकती है। गाइस, इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो शिवश, गार्डन क्रेस स्प्राउट और अर्बुटिन जैसी सामग्रियाँ इसमें लगी है जो हमारे त्वचा के रंजकता को रोकने में हेल्प करती है। और इसमें शामिल है ग्लूटाथियोन और विटामिन सी जो कि चिकित्सीय रूप से त्वचा को चमत्कार बनाती है, मतलब हमारे फेस को लाइटनिंग लाने में काफ़ी हेल्प करती है। ये चमत्कार बनाने के लिए काफ़ी सिद्ध होते हैं ग्लूटाथियोन और विटामिन सी। नियमित उपयोग के साथ ये आपकी त्वचा को नवीनीकृत करता है और फोटो क्षति की एक उल्लेखनीय रूप से कम उपस्थिति के साथ आवासनीय चमक और चमक प्रदान करने में चमक द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है। इसका उपयोग करने से आपके फेस बहुत ही अच्छे दिखेंगे, बहुत ही चमकदार दिखेंगे। और गैस सबसे अच्छी बात है कि सभी प्रकार के लिए त्वचा के लिए उपयुक्त है, मतलब ऑल स्किन टाइप वाले इसका यूज़ कर सकते हैं। घर में एक आदमी की ज़रूरत नहीं है कि मतलब वही यूज़ करे, घर में सभी को इसका यूज़ कर सकते हैं। एक क्रीम और सभी के लिए ये यूज़फुल हो सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। ऐसा होता है कभी कभी गैस कि घर में बहुत सारे लोग होते हैं और सब पे कोई प्रोडक्ट सूट नहीं करता है, किसी की ऑयली स्किन है, किसी के ड्राई कॉम्बिनेशन, तो आप ये क्रीम खरीदेंगे तो सभी पे ये सूट कर जाएगा। है तो महंगा लेकिन मिला जुला के मतलब क्या होता है कि हम तो ये क्रीम तीन सौ चार सौ खरीदते हैं, घर में बहुत सारे मेम्बर हैं तो उतना खर्चा हो जाता है। तो ये क्रीम लेंगे और सभी को लगाएंगे तो हो सकता है कुछ पैसे वसूल हो जाएगा इस। अब दोस्तों जान लेते हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं और हमारे लिए किस तरह से ये बेनिफिट साबित हो सकता है और क्या क्या फ़ायदा दे सकता है। दोस्तों इसमें शामिल है विटामिन सी। विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट है जो पिगमेंटेशन को कम करता है। तो जिन लोगों को पिगमेंटेशन की समस्या है वो इसका उपयोग कर सकते हैं पिगमेंटेशन को कम करने में और त्वचा को चमत्कार बनाने में। दोस्तों फेस कैसा भी हो लेकिन फेस में लाइट अगर ना हो तो फेस अच्छा नहीं लगता, तो ये फेस में चमत्कार बनाने में काफ़ी हेल्प करता है और ये कोलेजन के उत्पादन को भी उत्तेजित करने में मदद करता है। तो इस तरह से ये विटामिन सी हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है और बहुत ही अच्छा साबित हमारे फेस के लिए हो सकता है। और दोस्तों इसमें शामिल है Swiss garden cress sprout. Guys अब जानेंगे कि स्विस गार्डन क्रिस स्प्राउट जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारे फेस के लिए किस तरह से बेनिफिट साबित हो सकते हैं, किस तरह से अच्छा है और वो क्या क्या फ़ायदा दे सकते हैं। तो guys Swiss garden cress sprout प्रभावी रूप से रंजकता को रोकता है। जिन लोगों को रंजकता की प्रॉब्लम है, फेस पे समस्या है, वो लोग इस मॉइस्चराइज़र का यूज़ कर सकते हैं और ये त्वचा की टोन में भी सुधार करता है। तो जिन लोगों की अपनी त्वचा में कोई प्रॉब्लम है, उनके टोन में सुधार करने की ज़रूरत है, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। तो इस तरह से ये स्विस गार्डन क्रिस स्प्राउट हमारे फेस के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है दोस्तों।
और दोस्तों, इसमें शामिल है ब्लूबेरी एक्सट्रैक्ट। अब ब्लूबेरी में क्या फ़ायदा मिल सकता है ये भी हम जानेंगे फ्रेंड्स। तो ब्लूबेरी एक्सट्रैक्ट एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो त्वचा को फिर से जीवंत और चमत्कार बनाता है। दोस्तों, कभी हमारा फेस एकदम मुरझाया मुरझाया ऐसा लगता है, जैसा लगता है कि इसमें जान ही नहीं, मतलब बिल्कुल फ्रेश नहीं लगता, अजीब सा लगता है। तो ये फेस को जीवंत करता है, समझिए तो पुनर्जीवित करने में हेल्प करता है, क्योंकि इसमें पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है जो त्वचा को फिर से जीवंत करता है और फेस में लाइट लाने में मदद करता है। गाइस, फेस में लाइट ना हो तो वो फेस अच्छा नहीं लगता है। बहुत गोरा ही फेस क्यों ना हो, लेकिन फेस में जब चमक ना हो तो वह फेस अच्छा नहीं लगता। तो सबसे अच्छी बात है कि फेस में लाइटनिंग लाने में मदद करता है, क्योंकि इसका नाम ही है Ciel skin brightening day cream. ये एक इल्यूमिनेट लुक देने में काफ़ी हेल्प करता है। तो ये क्रीम इस तरह से आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है दोस्तों। अब जानेंगे दोस्तों कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। दोस्तों, सबसे पहले आप कोई भी क्लींजर या कोई फेस वॉश से अपने फेस को अच्छे से क्लीन करेंगे और अच्छे से अपने फेस को कोई भी तौलिए से पोंछ लेंगे। फेस एकदम सूख जाए उसके बाद कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइज़र लगाया जाता है। दोस्तों, जैसे कि पता है कि एक मॉइस्चराइज़र क्रीम है, तो इसको अपने फेस पे अच्छे से अपने फेस पे लगा लेंगे, डॉट डॉट करके पूरे अच्छे से अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लेंगे। जितना क्वांटिटी आपको ज़रूरत हो अपने फेस के अनुसार आप लेंगे और अपने फेस पे अच्छे से इसको मॉइस्चराइज़ कर लेंगे। गैस मॉइस्चराइज़र कोई भी क्रीम से पहले लगाया जाता है अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। कोई भी मेकअप लगाने से पहले अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाता है, तो ये मॉइस्चराइज़र आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। कोई भी मेकअप सेट करने से पहले अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाएंगे। कभी भी कोई भी क्रीम अप्लाई करने से पहले अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाएंगे, उसके बाद पंद्रह या बीस मिनट बाद आप कोई क्रीम लगाएंगे। अगर आपको अपने फेस काफ़ी ड्राई दिख रहे हैं उस टाइम अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाएंगे। और गाइस, विंटर में तो सबसे ज़रूरी होता है फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाना, क्योंकि विंटर में स्किन बहुत ही ड्राई होने लगते हैं, तो उस दौरान अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं। दोस्तों, आप टू टाइम्स कंटिन्यू कीजिएगा। मॉर्निंग मॉर्निंग में आप कहीं जाते हैं या घर पे भी होते हैं तो फेस को मतलब वॉश करके मॉइस्चराइज़र लगा के कोई भी क्रीम लगाएंगे और शाम में भी अपने फेस को वॉश करके अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगाएंगे ताकि आपका स्किन ड्राई ना दिखे और काफ़ी मॉइस्चराइज रहे। और दोस्तों, मैं आप सबको ये ज़रूर सलाह एडवाइस देती हूँ कि जैसे क्या होता है कि हम धूप में सॉरी मतलब दिन में हम इधर उधर धूप पॉल्यूशन मतलब सबका सामना करते रहते हैं, तो उस टाइम हमारे फेस बहुत ही ख़राब होने लगते हैं। तो गाइस, आप कोई भी क्रीम अगर रात में नाइट क्रीम नहीं लगाते हैं तो रात में अपने फेस को वॉश करके मॉइस्चराइज़र लगा लें ताकि आपका फेस अच्छे से रात भर पूरे मॉइस्चराइज रहे। क्योंकि गाइस, नाइट में हम कहीं भी नहीं जाते हैं, मतलब धूप पॉल्यूशन से भी दूर रहते हैं, कहीं बाहर भी नहीं जाते। तो जितना देर तक हम सोए रहेंगे, पाँच या छः घंटा हम सोए रहेंगे, तो उतना देर हमारे फेस पे क्रीम रहेगा और वो अपना काम करेगा, वो अपना असर शुरू करेगा, जिससे हमारे फेस की अच्छा केयर होगी, अच्छा एक्स्ट्रा टेंशन मिल जाएगा। तो I hope guys आपको मेरे समझाने का तरीका अच्छा लगा होगा।
अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि आज का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। सो थैंक यू फ्रेंड्स. अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और प्लीज़ गाइस, अगर आपको कोई वीडियो की मतलब कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ आप मेरे से बोल सकते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊँ। Thank you friends.